हालो फ्रेंट्स आज हम 6th क्लास का 6.3 नंबर का एक्टिविटी देखने जा रहे है जो चैप्टर हमें समझा रहा है कि हमारे आसपास कैसे कैसे चेंजिस बदलाओ होते रहते है तो उसका एक यहां हमें एक्सपरिमेंट करना है बहुत छोटा सा सिंपल एक्सपरिमेंट है उसमें हमें कहा गया है कि a ball of dough and a rolled out roti यह हमने आटा लिया हुआ है देखिए यह हमारा roti roller है जिसको बैलन कहते है और यह हमारी रोटी रोलिंग करने की टेबल है तो यहां आपको कहीं भी यह डाओ दिया गया है उसके उपर आटा दिया गया है उसके पर क्लेक करनी है और उसमें से एक छोटा सा टुकड़ा डाओ का लेके यह देखिए हमने यह टेबल पर रख दिया पहला चेंज हमें यह देखना है कि इसका आकार इसका यह घाट जिसको हम कहते हैं कि कुछ अलग है और यह एकदम ही गोल है एकदम बॉल की तरह तो यह चेंज हो गया इसका और इसका दोनों का जो है स्वरुप बदल गया यह पहली बात हुई दूसरी बात अगर हम ये बैलन पर क्लिक करके इसकी रोटी बना ले तो ये देखिए अब उसका कैसा हो गया पूरा का पूरा शेप गोल हो गया तो ये simple very simple activity आपको दिखाने का मतलब ये है कि ये डाव में कोई भी हम एक आकार ले सकते हैं यहां से हम उसको गोल बना जेंगे उसको गोल बना जेंगे उसकी रोटी भी बना जेंगे और ये रोटी का फीर से हम डाव भी बना सकते हैं यहां क्लिक कर देंगे, तो यह रिस्टोर कीजिये, फिर से कीजिये, यह देखिए, तो यह चेंज है, हमारे असपास, जो चेंजिस है, वो दिखाने की कोशिश की है, इसके बाद वाली अक्टिविटी बहुत ही इंट्रेस्टिंग है, वो एक्टिविटी में रोटी को आएगा, तब तक के लिए मैं आग्यादीजिया, थैंक्स लॉट पर वाचिक द वीडियो, थैंक्यो वरी मत दोस्तो